Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम लोग बना रहे हैं पेड़े, और ये पेड़े मैंने बनाए हैं पनीर और खोया से। इसका टेस्ट जो है काफ़ी अमेजिंग आता है। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, क्योंकि ये थोड़ी सी क्वांटिटी में बहुत सारी मिठाई हमारी बन जाती है। तो ऐसे टाइम में जितना हो सके आप बाहर की मिठाई ना खाएं, आप अपने ही घर में मिठाई बना के रेडी कर सकते हैं और थोड़े से अमाउंट से आपकी काफ़ी ज़्यादा मिठाई बन के रेडी हो जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं paneer और khoya ki mithai बनाना। तो इसके लिए मैंने पैन ले लिया है और ये मैंने पनीर ले लिया है, और ये पनीर मैंने घर में ही बनाया हुआ है, फ्रेश पनीर है। और अगर आपको पनीर बनाना ना आता हो तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं पनीर बनाने की रेसिपी। तो सिंपली हमको पनीर को लेना है और सारा पनीर हमने ग्राइंड कर देना है, मीन्स कद्दूकस कर देना है। तो सारा पनीर जितना भी हमारी अमाउंट थी हल्के हाथों से हम इसको कद्दूकस कर देंगे और पैन में फैला लेंगे। तो देखिए इसको मैंने सारा कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसको हल्का हल्के हाथों से इसको चलाते हुए इसको सुनहरा होने तक भून लेंगे और गैस का फ्लेम होना चाहिए लो। तो लो फ्लेम में आप इसको 2 मिनट तक भून लीजिए जब तक कि इसका कलर सुनहरा ना हो जाए। तो हम इसमें ऐड कर देंगे 1 चम्मच घी। घी डालने से इसका जो टेस्ट है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और खाने में भी ये बहुत टेस्टी लगेगा। तो इसको घी डालने के बाद आप इसको 2 मिनट तक इसी तरह से लो फ्लेम में भून लें। तो हल्का सा इसका कलर चेंज होने के बाद, और ये सिकुड़ जाएगा क्योंकि भुनने के बाद पनीर सिकुड़ जाता है तो इसकी क्वांटिटी थोड़ा सा कम हो जाती है। देखिए हमारा पनीर भुन चुका है। अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे 1 बाउल शुगर। तो शुगर आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा, और इसमें कोई मेज़रमेंट नहीं है, आप जितनी अमाउंट चाहें उतना ऐड कर सकते हैं और इसका कोई मेज़रमेंट का हमको ध्यान नहीं रखना है। तो अपने अकॉर्डिंग आप ऐड करिए। तो मैं इसको भी थोड़ा सा भून लूँगी 2 मिनट तक। ये देखिए हमारा ये भुन चुका है, इसका कलर चेंज हो चुका है। तो बस अब हम गैस का फ्लेम लो कर लेंगे और इसको ठंडा होने के बाद हम इसको कर लेंगे ग्राइंड। तो ये ठंडा हो चुका है और मैं इसको ग्राइंड कर रही हूँ। तो अच्छे से आप सारा जितना भी मिक्सचर है अच्छे से ग्राइंडर जार में डालिए और इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने ग्राइंडर जार में डाल दिया है और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दूध, ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बन जाए। और आप यहाँ पर पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो सेम पैन में मैंने ये लिया है खोया, एक बड़ा बाउल मैंने खोया बना के घर में ही रेडी करा हुआ है। और ये खोया को मैं 1 मिनट तक चला लूँगी और ज़्यादा हमें इसको चलाना नहीं है क्योंकि ये मैंने अभी अभी बनाया है तो ये ऑलरेडी पिघला हुआ है। तो बस 1 मिनट तक मैं इसको ऐसे ही चला लूँगी और चलाने के बाद हम इसमें जो हम लोग ने पेस्ट बनाया था पनीर और चीनी का, उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए 1 मिनट होने के बाद ये थोड़ा सा स्मूथ हो चुका है, थोड़ा सा पतला हो गया है अभी। तो बस अब हम इसमें ऐड कर देंगे paneer का मिक्सचर। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया हुआ है इसका, क्योंकि इसको भूनने से इसका जो कलर है उसमें चार चांद लग जाते हैं और बहुत अच्छा बन जाता है। तो देखिए कितना अच्छा ही बना हुआ है इसका। अब हम इसको बस इसको मिक्स करना है, हल्के हल्के हाथों से हम इसको मिक्स कर लेंगे और इसको इसी तरह से चलाते रहेंगे। और हम इसको तब तक चलाएंगे जब तक कि इसका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। तो देखिए इसी तरह से हम इसको चला लेंगे। और अगर प्लीज़ आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बने हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो बस हम इसको इसी तरह से चलाएंगे जब तक कि ये कढ़ाई ना छोड़ दे। और फ्लेम, गैस का फ्लेम होना चाहिए लो और हाई फ्लेम आप बिल्कुल ना रखें, इससे मिठाई जल सकती है और उसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो लो फ्लेम में ही पूरी प्रोसेस हमको करनी है। तो आप देख सकते हैं कि इसने बिल्कुल कढ़ाई छोड़ दी है अभी, और ये हमारा जहाँ मेरी चम्मच आ रही है उधर ही खिसक रहा है। तो इसको चेक करने के लिए हम थोड़े से बाउल में इसका मिक्सचर निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने देंगे और इसको चलाना हमें बिल्कुल नहीं छोड़ना है। तो देखिए जो हमारा मिक्सचर था वो ठंडा हो चुका है। तो हम उंगलियों में इसको बॉल शेप देंगे, राउंड राउंड हम इसको घुमाएंगे। अगर ये गोल गोल घूम जाता है तो हमारा जो मिक्सचर है वो बन के रेडी है, ये मिठाई बनने के लिए रेडी है। तो बस अब हम गैस का फ्लेम लो कर देते हैं, बंद कर देते हैं और इसको एक प्लेट में उतार लेंगे। तो इस प्लेट में मैं इसको डाल दिया है सारा मिक्सचर और मैं इसको ठंडा होने के लिए 15 से 20 मिनट तक ठंडा होने के लिए रख दूँगी ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। तो 15 मिनट हो चुके हैं, ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसके बना लेते हैं पेड़े। तो पेड़े बनाने के लिए हम चम्मच से थोड़ा सा मिक्सचर निकाल लेंगे इसका, और यहाँ पर आप इसको जैसा शेप देना चाहें वैसा शेप दे सकते हैं। और ध्यान रखिए कि मिक्सचर पूरी तरह से ठंडा ना हो, अगर ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तो फिर इसके पेड़े बनाने में प्रॉब्लम होगी। तो हल्का गुनगुना इसको रखना है और इसको हम शेप दे देंगे हाथ से। तो हल्का सा मैं इसको लंबाई में शेप दे रही हूँ। और ये शुगर सिरप है, मैंने शुगर का पाउडर बनाया हुआ है, इसको ग्राइंड कर लिया शुगर को। तो इस शुगर को मैंने ग्राइंड कर लिया था और मैं इसको अब इसमें रोल कर दूँगी और हल्का सा हाथों से दबा देंगे ताकि इसका जो फिनिशिंग है वो बहुत अच्छी आ जाए। तो देखिए कितना अच्छा फिनिशिंग आया हुआ है। मेरा फर्स्ट पेड़ा जो है बन के रेडी है। तो आप लोग भी, बहुत इजी तरीका है, आप लोग भी इसको ज़रूर अपने घर में ट्राई करिए। और इसी तरह से मैं दूसरा पेड़ा भी बना के रेडी कर लूँगी। इसी तरह से हाथ में थोड़ा सा हल्का सा प्रेस करते हुए इसको मैं बना लूँगी। तो शेप आप अपने हिसाब से दीजिए, जैसा शेप आपको पसंद है, क्योंकि मिठाई खाने में बहुत टेस्टी है और शेप आपके हाथ में है। तो बस ये बन चुका है, देखिए कितना अच्छा ये बन चुका है, कितना अच्छा इसका फिनिशिंग आ रहा है। इसी तरह से मैं सारे के सारे पेड़े अपने बना के रेडी कर लूँगी और जितना भी हमारा मिक्सचर है इसका हम अपना पेड़ा बना लेंगे। तो देखिए मैंने सारे के सारे पेड़े बना के रेडी कर लिए हैं, कितना अच्छा ही लग रहा है। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। तो चलिए मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।